बहन जी तो बीजेपी के साथ है तो उनकी भागीदारी क्यों हो? बहन जी मायावती जो है कब दलितों के नज़र में पीएम का चेहरा मल्लिकार्जुन खड़गे से बेहतर कोई नहीं। इस देश में ईवीएम से नहीं बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए।
बहुजन संसद क्या है सर?
ये बहुजन संसद बहुजनों के हक, अधिकार और आत्मसम्मान। बहुजन संसद 2023 दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में 2 जुलाई 2023 को होने क्यों एक ही जाति का जज होता है? क्यों एक ही जाति का वाइस चांसलर होता है? क्यों एक ही जाति का प्रोफेसर होता है? क्यों आखिर है नई संसद भवन का नाम बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर हो। अभी नहीं तो कभी नहीं। इस देश में मनुवाद वर्सेस अंबेडकरवाद की लड़ाई है। वो जमाना गया जब पसीना गुलाब था।
जो बहुजन की बात करेगा वो देश पे राज करेगा। नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. मेरे साथ डॉक्टर Om Sudha हैं जो कि लगातार बहुजन समाज के मुद्दे पे मुखर होके बोलते हैं। तमाम वीडियोस में इनको आप देख पाए होंगे, आपने सुना भी होगा कि धर्म संसद, तमाम तरह तरह की भारत में संसदें लगाई जाती हैं, लेकिन डॉक्टर Om Sudha ने ठान लिया है कि ये बहुजन संसद करेंगे। आइए इन्हीं से जानते हैं कि बहुजन संसद क्या है सर।
ये बहुजन संसद बहुजनों के हक, अधिकार और आत्मसम्मान के लिए ये बैनर है बहुजन संसद का। इसमें ऊपर ही लिखा हुआ है बहुजनों के हक, अधिकार और आत्मसम्मान के लिए बहुजन संसद। हमने पूरे देश में बहुजनों के सवाल पर S C S T O B C समाज के बुनियादी सवालों पर हक अधिकार के लिए पूरे देश में 45 से ज़्यादा राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कराया। पूरे देश में लोगों ने S C S T O B C समाज के लोगों ने बढ़ चढ़ कर जो है उसमें हिस्सा लिया। और हम लोगों को लगा जब पूरे देश में जो है इस तरह से राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुए हैं, उसका निचोड़ क्या है, आगे की रणनीति क्या होगी, उसकी प्लानिंग के लिए हम लोगों ने बहुजन संसद 2023 लगाने का काम किया है। ये बहुजन संसद 2023 दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में 2 जुलाई 2023 को दिन रविवार का है, सुबह 10 बजे से होने जा रहा है। आपके चैनल के माध्यम से, JANHit AWAZ के माध्यम से मैं तमाम S C S T O B C समाज के लोगों को आग्रह करता हूं, यह जो बहुजन संसद है यह आपके लिए है, किसी डॉक्टर Om Sudha के लिए नहीं है, किसी डॉक्टर उदित राज जी के लिए नहीं है। यह बहुजन संसद आपके हक अधिकार के लिए, आपकी लड़ाई है, आपके आत्मसम्मान के लिए, आपके वजूद के लिए है, आपके एग्जिस्टेंस के लिए है, क्योंकि हम जिन मुद्दों पर लड़ाई लड़ रहे हैं वो आपके मुद्दे हैं। हमारा मुद्दा है आरक्षण का, हमारा मुद्दा है कि प्राइवेट सेक्टर में भी आरक्षण होना चाहिए और जो सेक्टर प्राइवेट हो गए वहाँ भी आरक्षण हो। एक तो निजीकरण रुके, और नौकरी में आरक्षण मिले, एडुकेशन में आरक्षण मिले, प्रमोशन में आरक्षण मिले। हमारी ये, हम इन मांगों पर जो है बहुजन संसद लगा रहे हैं। साथ ही साथ हमारा ऐसा मानना है कि इस देश में जो ईवीएम से चुनाव होता है, ईवीएम एक बेईमान मशीन है। इस देश में ईवीएम से नहीं बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए। तो हमारी मांग है ईवीएम को बैन करो और बैलेट पेपर से चुनाव कराओ। साथ ही साथ हम यह जानते हैं इस देश में एससी एसटी OBC समाज को की भागीदारी से रोकने के लिए तमाम तरह के षड्यंत्र और साजिश चलते रहते हैं। तो S C S T OBC समाज के लोगों को जाति का अनुपात में, जाति के आधार पर आरक्षण मिलना चाहिए, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी। इस नारे को आधार बनाकर हम लोग चाहते हैं कि जाति जनगणना जो की गई है केंद्र सरकार के द्वारा, जाति जनगणना का प्रकाशन हो, ताकि पता चले कि देश के संसाधन पर किस जाति के लोगों ने कब्जा कर रखा है। क्यों एक ही जाति का जज होता है, क्यों एक ही जाति का वाइस चांसलर होता है, क्यों एक ही जाति का प्रोफेसर होता है, क्यों आखिर है? और कहाँ जहाँ जहाँ भी सत्ता में इन्होंने बहुजनों की बेदखली की है, इन्होंने कब्जा कर रखा है, जब जाति जनगणना का प्रकाशन होगा वह चेहरा भी स्पष्ट हो जाएगा। साथ ही साथ हम लोग मानते हैं कि आबादी के हिसाब से आरक्षण हो, यह जो 50% की लिमिट हो, अभी सवर्ण आरक्षण में टूट भी गया है। तो इस देश में S C S T O B C समाज की आबादी पचानवे फीसदी है, तो आबादी भी पचानवे फीसदी होनी चाहिए। सवर्णों की आबादी पाँच फीसदी है, पाँच फीसदी में वो अपना काम करें। साथ ही इस बार हम लोग इस मांग को भी लेकर आए हैं कि जो मंडल कमीशन की सिफारिशें हैं, खासतौर पे OBC समाज के लिए, मंडल कमीशन की तमाम सिफारिशों को पूरे देश में लागू किया जाना चाहिए। पूरे देश में संवैधानिक और लोकतांत्रिक संस्थाएं खतरे में, ईडी, सीबीआई, जुडिशियरी, तमाम संगठन संस्थाएं अभी जो है असंवैधानिक तरीके से सरकार के इशारे पर, मनुवादियों के इशारे पर काम कर रही है। हम चाहते हैं कि ये जो संविधान पर हमला हुआ है, लोकतंत्र पर हमला हुआ है, वो रुके, देश संविधान से चले।
नई नई संसद बन गई और आप कह रहे हैं कि संविधान पे हमला हुआ है।
नहीं, अभी पूरी बात मैं बता रहा हूँ। हमारी प्रमुख मांग जो रही है कि नई संसद भवन का नाम बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर हो। इस सरकार की यह साजिश थी कि वो सावरकर या गोलवलकर के जन्मदिन पर संसद का उद्घाटन करते और उसका नाम भी सावरकर या गोलवलकर के नाम पर रखते। तो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर उदित राज जी ने इस चीज़ को समझा और इस मुहिम को साथ लिया कि नई संसद भवन का नाम बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर हो। ढाई साल तक हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर उदित राज जी के नेतृत्व में ये लड़ाई चलती रही। इन्होंने सावरकर के जन्मदिन पर तो उद्घाटन किया, लेकिन इनकी हिम्मत सावरकर के नाम पर संसद भवन का नाम करने की नहीं हुई। यह इस देश के S C S T O B C.
समाज की जीत है या किसी उदित राज या Om Sudha की जीत नहीं है। हमारा समाज जीता कि सावरकर या गोलवलकर के नाम पर हमने संसद भवन का नाम नहीं रखने दिया। इन तमाम मामलों पर हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं और आपके चैनल के माध्यम से हम सबों को अपील करना चाहते हैं, आप अगर बहुजन संसद में भागीदार होना चाहते हैं तो मेरा नंबर है eight seven eight nine three two double five nine five. यह मेरा व्यक्तिगत नंबर है। आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, कॉल करिए, मैं सीधा जवाब देता हूं। 2 जुलाई 2023 के लिए अगर आप दिल्ली के आसपास रहते हैं तो ज़रूर आइए, और दिल्ली से दूर हैं अभी भी मौका है, ट्रेन का टिकट लीजिए, हवाई जहाज़ का टिकट लीजिए। अभी नहीं तो कभी नहीं। इस देश में मनुवाद वर्सेस अंबेडकरवाद की लड़ाई है। हम अंबेडकरवाद के पक्ष में हैं, हम समतावाद के पक्ष में हैं। इस देश में मनुस्मृति वर्सेस संविधान की लड़ाई है, हम संविधान के पक्ष में हैं, हम लोकतंत्र के पक्ष में हैं। आइए हम सब मिलकर संविधान बचाते हैं, लोकतंत्र बचाते हैं। 2 जुलाई 2023 दिन रविवार कॉन्स्टिट्यूशन क्लब दिल्ली में मिलते हैं।
तो वहीं बीजेपी पार्टी भी दावा करती है सबका साथ सबका विकास।
अब भारतीय जनता पार्टी तो ऐसा सबका साथ सबका विकास कर रही है कि दलितों की भागीदारी खत्म कर दी, दलितों को सरकारी कंपनियों में नौकरी मिलती थी, तमाम सरकारी कंपनियों को बेच दिया, नौकरी खत्म कर दी, सरकारी उपक्रम नहीं रहे, दलितों को जो है हाथ में कटोरा थमाने की स्थिति ला दी। ये इनका सबका साथ सबका विकास का मतलब सीधे स्पष्ट शब्दों में है ब्राह्मण वर्चस्व। ये लोग भारतीय जनता पार्टी के लोग इस देश में ब्राह्मण वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। सबका साथ सबका विकास नहीं है, इनका है सबका वोट और ब्राह्मणों का विकास।
तो जो बड़े-बड़े दावे किए जाते हैं वो क्या है? और दूसरी तरफ आप जब देखेंगे कि 23 जून को विपक्ष बड़ी बैठक कर रही है, उसमें बहन जी की भागीदारी नहीं है, इसको कैसे देखते हैं आप?
बहन जी तो बीजेपी के साथ है, तो उनकी भागीदारी क्यों होगी? बहन जी मायावती जो है कब दलितों के साथ रहे? वो ये ब-, ये नहीं, हम क्यों नाराज होंगे?
आप इतना नाराज क्यों हैं बहन जी?
बहन जी हमारी सम्मानित समाज की नेता हैं, क्यों हम नाराज होंगे भाई? लेकिन इस बात से नाराजगी है कि बहुजन समाज पार्टी ब्राह्मण समाज पार्टी में बन गया, तो इस बात से किस बात किसको ऐतराज है? तो फैक्ट है। बहुजन सम्मेलन मान्यवर कांशीराम कराते थे, इन्होंने सर्वजन सम्मेलन कराया और इस विधानसभा चुनाव के पहले जो है ब्राह्मण सम्मेलन करा दिया। तो इसको बहुजन समाज पार्टी कौन कहता है? यह मान्यवर कांशीराम साहब की पार्टी नहीं है, यह सतीश मिश्रा की पार्टी है। इसका नाम बदलकर अब ब्राह्मण समाजवादी पार्टी कर देना चाहिए। यह सवर्ण आरक्षण के पक्ष में है, ये मंच पर बाबा साहब की नहीं गणेश की मूर्ति लगाते हैं, तो ये कब से बहुजन के नेता हो गए, बहुजन की पार्टी हो गई? हम नाराज नहीं है, लेकिन जो फैक्ट है इसका जवाब कोई दे, मायावती दे, उनके भक्त दे, उनको चाहने वाले दें, राजनीतिक विश्लेषक दें। मैंने गलत क्या कहा है फैक्चुअल?
2024 का चुनाव नज़दीक है तो पीएम का चेहरा कौन आपकी नज़र में?
मेरी नज़र में पीएम का चेहरा मल्लिकार्जुन खड़गे से बेहतर कोई नहीं, वो अम्बेडकरवादी हैं, असली अम्बेडकरवादी हैं। वो किसी भी पार्टी में रहते तो मैं कहता Mallikarjun Kharge is the best, उनसे ज़्यादा काबिल अभी इस देश में कोई राजनेता मल्लिकार्जुन खड़गे से ज़्यादा काबिल नहीं है। हमारे समाज के हैं, बौद्धिस्ट हैं, अम्बेडकरवादी हैं, बड़ी राष्ट्रीय पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और कोई पपेट नहीं है, वो अपने दम पर काम करते हैं। तो मल्लिकार्जुन खड़गे मुझे लगता है 2024 में सबसे अच्छा चेहरा है। और अगर मल्लिकार्जुन खड़गे को विपक्ष प्रधानमंत्री के दावेदार के रूप में प्रस्तुत करता है तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए एक मुश्किल खड़ी हो जाएगी।
कहीं ना कहीं विपक्षी सत्ता पक्ष को डर है कि मल्लिकार्जुन अगर उतरते हैं पीएम पद के लिए तो उनको खतरा है।
बिल्कुल खतरा है ही, मल्लिकार्जुन खड़गे को लेकर वो फंस जाएगा ना। एक तो दलितों के नेता हैं तो दलित नेता का विरोध करना इनके लिए मुश्किल है थोड़ा। दलित एक तो इनकी एंटी दलित इमेज बनी हुई है, अब खड़गे पर अटैक करना इनके लिए मुश्किल हो जाएगा, व्यक्तिगत हमला करना। कोई पारिवारिक राजनीति से नहीं आए, संघर्षों के नेता हैं, अंबेडकर को मानने वाले हैं, हिम्मतबाज हैं, इनका सबने हिम्मत देखा है। जब इन्होंने कहा ब्राह्मण विदेशी हैं, बाहर जाओ, हम इस देश के मूल निवासी हैं, ताल ठोक कर कहने वाले मल्लिकार्जुन खड़गे को हम चाहते हैं कि इस देश के प्रधानमंत्री बने।
उनको क्या कहेंगे जो तमाम दलित हैं जो बहुजन समाज पार्टी से जुड़े हुए हैं और उनका कहना है कि अगली पीएम 2024 की वो बहन जी ही बनने वाली हैं।
नहीं, नहीं, कहाँ से बनेंगे भैया? ब्राह्मणों के सपोर्ट से कहाँ से बनेंगे? और ब्राह्मण बीजेपी को जिताएगा कि मायावती जी को जिताएगा? वो जमाना गया जब पसीना गुलाब था, अब मायावती का दौर बीत चुका है। अब देश के बहुजनों को बेवकूफ़ बहुत दिनों तक नहीं बनाया जा सकता है। तो समर्थन राजनीति है लोगों का। जैसे मेरी राय है खड़गे जी बने, तो मेरी दूसरी पसंद खुद ही मायावती है, दूसरी पसंद है, लेकिन पहली पसंद खड़गे जी हैं। हम चाहते हैं कि इस देश का प्रधानमंत्री कोई दलित बने, मेरी व्यक्तिगत चाहत है यह।
जी। तो क्या लगता है कि जहां बहुजन समाज अभी राशन पे ही अटका हुआ है, उसको ये जो पेचीदा राजनीति है भारत की, क्या समझ आएगी?
नहीं, पेचीदगी की बात ही नहीं है, यही लोग वोट डालते हैं ना। और क्या है कि अब भारत की जनता को जानबूझकर निरक्षर बनाए रखा गया है, भूखा रखा गया है, इसीलिए तो ताकि उसके सोच पर, उसके समझ पर कब्जा किया जा सके, तो इसीलिए तो किया गया है। लेकिन समय बदला है, बदलाव तो होता है। हिटलर का भी दौर था, कभी India is Indira, Indira is India था, तो इंदिरा को जाना पड़ा, हिटलर मुसोलिनी को जाना पड़ा, तो MODI क्या चीज़ है, सबको एक दिन जाना है।
तो आप लोग साफ तौर पे देख पाए होंगे कि किस तरह से Om Sudha जी कह रहे हैं कि जब अब ज़माना बदल रहा है, अब शिक्षा का दौर आ गया है, अब आ, आटा दे के, राशन दे के आप भारत की राजनीति नहीं तय कर सकते। इस खबर पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।